आखिरकार केंद्र सरकार अग्निपथ स्कीम में दो बड़े बदलाव करने पर राजी हो गई है, जिसमें एक केंद्र सरकार ने जो अग्निपथ स्कीम के तहत जो युवा भर्ती होंगे उनको पहले तो जो उनकी अपर एज लिमिट थी उसको बढ़ा दी, और अब सरकार ने ये कहा है कि 10% जो है आरक्षण उनको दिया जाएगा अगर वो केंद्रीय रिजर्व फोर्स यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स में अप्लाई करते हैं चार साल के बाद, और साथ ही साथ उनको असम राइफल्स में भी दस फीसदी की जो है आरक्षण दिया जाएगा। तो ये दो बड़े बदलाव हैं जो सरकार ने किए हैं और दो घोषणाएं की हैं। सरकार को आशा है कि हो सकता है जो प्रदर्शनकारी हैं वो शांत हो जाएं और कहीं ना कहीं जो सरकार इस जो नई नीति बनाई है अग्निपथ स्कीम उसको अमल कर सके और सुचारू रूप से चला सके। वहीं अगर देखा जाए तो अपोजिशन की जो पार्टीज़ हैं, खासतौर पे आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, इन्होंने भी प्रदर्शनकारियों का साथ देने का फैसला किया है। कल आम आदमी पार्टी ने कहा कि हम देशव्यापी आंदोलन करेंगे और जो साथ छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं उनके साथ में बैठेंगे। वहीं कांग्रेस ने कहा है कि यानी कि आने वाले दिनों में वो भी साथ देंगे और दिल्ली में एक बड़ा प्रदर्शन कल देखने को मिल सकता है। कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं वो जो युवा हैं उनके साथ मिल करके। तो देखना ये होगा कि सरकार इस पूरे आंदोलन को कैसे शांत कराती है। फिलहाल चाहे वो रेलवे स्टेशन हो और चाहे वो लोकल पुलिस हो, सभी जगह पर काफ़ी ज़्यादा पुलिस मुस्तैद है। और अब देखना ये होगा कि आने वाले टाइम पे ये जो सरकार ने अग्निपथ नई स्कीम लाई है उस पर क्या निर्णय लेती है।